वेलकम बैक दोस्तों। गाइस एक और नई सीट हम लेके आ चुके हैं। ये सीट दोस्तों अपनी एक हमारी जो आइसक्रीम डेटा की सीट थी उसकी तरह दिखने वाली है। मैंने डेटा को बस दो बार पेस्ट कर दिया है। इस सीट को दोस्तों मैंने नाम दूसरा दे दिया। इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपको जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे न्यू डेटा आइसक्रीम की जो फाइल है उसे आपको ओपन कर लेना है दोस्तों। तो गाइस इस फाइल में मैं आपको पहले बताना चाहता हूँ कि हम क्या इसमें यूज करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इस फाइल में क्या कमी है दोस्तों। तो गाइस यहाँ पे ये हमारा जो कॉलम है वो ए कॉलम है वो है ग्रुप का, बी कॉलम है फ्लेवर का, सी कॉलम है सेल्समैन, डी कॉलम है प्राइस, ई कॉलम है यूनिट एंड एफ कॉलम है हमारे टोटल अमाउंट का दोस्तों। तो गाइस जैसे ही मैं इसे नीचे लेके जाता हूँ तो मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ कि ये कौन सा कॉलम है, ये किसका कॉलम है, ये किसका कॉलम है। मेरे को तो पता है दोस्तों, लेकिन हमारे पास कोई डिफरेंट शीट हो जहाँ पे डेटा दिखने में लगभग सिमिलर जैसे हो तो हम उसे कैसे पहचानेंगे कि ये उनका कौन सा कॉलम है, इसका नाम क्या है, ये कौन सा कॉलम है, इसके डेटा का नाम क्या है। यहाँ पे जो हमारा जो मेन्यू है वो छुप जाता है दोस्तों। जैसे ही मैं दोस्तों इसे ऊपर लेके जाता हूँ अपनी शीट को तो हमारा जो मेन्यू है वो छुप जाता है। तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस मेन्यू को एक जगह पे फ्रीज कर सकते हैं। आप कितनी बार भी शीट को ऊपर नीचे लेके जाएं वो मेन्यू आपका उसमें दिखेगा दोस्तों। तो गाइस दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, पहले मतलब आपको यह नहीं बताया था कि वो तरीका किस काम आता है, लेकिन दोस्तों मैं आपको तरीका बता चुका हूं। तो गाइस सिंपली आपको इसे फॉर्मेट एज टेबल के ऊपर क्लिक करना है, देन कोई भी फॉर्मेट जो आपको पसंद आए उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों हो चुका है। अब जैसे ही दोस्तों मैं स्क्रॉल डाउन करता हूं तो आप ये यहाँ पे देख सकते हैं हमारे कॉलम के नाम आपको दिख रहे हैं दोस्तों। तो गाइस इस तरह से आपके जो भी कॉलम के नाम है उनको आप यहाँ पे फ्रीज कर सकते हैं। आपका जो मेन्यू है वो आप यहाँ पे फ्रीज कर सकते हैं दोस्तों। और इसी टाइप से दोस्तों एक और मेथड है, इसे मैं एंडू कर देता हूँ। तो गाइस एक और मेथड है, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए दोस्तों आपका जो मेन्यू है, मेन्यू के नीचे वाली रो में आपको कहीं भी एक जगह क्लिक करना है, जस्ट मेन्यू के नीचे वाली में दोस्तों, उसके अलावा आपको कहीं और क्लिक नहीं करना। मेन्यू के नीचे वाली रो में आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे व्यू टैब में आना है। व्यू टैब में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे विंडोज में एक ऑप्शन मिल जाता है फ्रीज पेन्स का दोस्तों। तो यहाँ पे ऊपर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है सिंपली। उसके बाद दोस्तों आपके सामने तीन यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएंगे। तो गाइस यहाँ पे मुझे क्लिक करना है टॉप रो। ओके, यहाँ पे दोस्तों आप एक लाइन अलग से एक लाइन देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ी सी एक लाइन डार्क हो चुकी है। अब यहाँ पे दोस्तों ये हमारा फ्रीज हो चुका है। अब दोस्तों हम कुछ भी करें, कितना भी ऊपर जाएं कितना भी नीचे जाएं, ये यहाँ पे रहेगा दोस्तों। और सिंपली मैं एकदम लास्ट में भी चला जाता हूँ हमारी सीट के, तो भी दोस्तों यहाँ पे आपको ये मेन्यू दिखेगा।
तो गाइस इसमें और हम जो फॉर्मेट एज टेबल करते थे उन दोनों में क्या फर्क है दोस्तों। तो गाइस यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बता दिया है कि मैं कितना भी नीचे जाऊं मेरे को ये मेन्यू दिखता ही दिखता है, लेकिन एक बार मैं वापस कंट्रोल सेट कर देता हूँ। सॉरी, यहाँ पे ये अनफ्रीज नहीं हुआ है दोस्तों। अनफ्रीज करने के लिए भी दोस्तों सेम ट्रिक है, आपको अगेन उसके नीचे वाले रो के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे आपको आना है एंड देन सिंपली अनफ्रीज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो गाइस अब यहाँ पे ये अनफ्रीज हो चुका है। तो गाइस सिंपली मैं आपको दोनों का डिफरेंस बताने वाला था। फ्रीज में दोस्तों मैं कितना भी नीचे लेके जाऊं मेरे को ऊपर वो मेन्यू दिखता था, और जब मैं इसे फॉर्मेट एज टेबल करता हूं, जैसे कि यहाँ पे मैं कर देता हूं, तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे को मेन्यू दिख रहा है ऊपर का जो भी है, और जैसे ही दोस्तों मैं अपने जो भी डेटाबेस है उसके नीचे आता हूँ तो वो मेन्यू वहां से गायब हो जाता है दोस्तों। लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे डेटाबेस के ऊपर कहीं भी क्लिक करता हूँ तो मेरे को वो मेन्यू दिखेगा, कहीं बाहर क्लिक किया दोस्तों तो मेरे को वो मेन्यू नहीं दिखेगा दोस्तों। यही फर्क है दोस्तों, फॉर्मेट एज टेबल करने पे आपका जो फ्रीज होता है ऊपर मेन्यू वो इस टाइप से वर्क करता है। एंड नॉर्मल आप जो मेन्यू फ्रीज करते हो आप कहीं पे भी बाहर क्लिक करोगे तो भी आपको वो मेन्यू उसमें दिखेगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको पता चला हो कि कैसे आप अपने मेन्यू को फ्रीज कर सकते हैं। हम मिलते हैं दोस्तों आपसे अपनी अगली क्लास में।